IPL 2014 सीजन से पहले पूर्व क्रिकेटर गौतम गंभीर नहीं राजनीती से सन्यास लेने का एलान कर दिया है उन्होंने खुद ट्वीट करके इसकी जानकारी बिदी गौतम ने कहा कि मैं बीचेपी अध्यक्ष जेपी नड़ा से अपील करता हूँ कि वेह मुझे मेरे राजनीतिक दायतों से मुक्त करें ताकि मैं क्रिकेट पर फोकस कर पाऊँ आपको बता दे कि गौतम गंबीर पूरवी दिल्ली लोगसबा सीट से बीचेपी सांसद है वे 2019 लोगसबा चुनाव जीत कर पहली बार सांसद बने थे दरसल गौतम गंबीर की तरफ से चुनाव नहीं लड़ने का फैसला ऐसे समय पर लिया गया है जब बीचेपी की तरफ से लोगसबा चुनाव के लिए उमीद्वारों की पहली लिस्ट जारी की जाने वाली है इस बात की चर्चाएं तेज हैं की पहली लिस्ट में उन सीटों पर उमीद्वारों के नाम होंगे जिन पर पार्टी को पहले भी जीत मिल चुकी है इसमें पार्टी के दिगजनेता जैसे प्रधानमंत्री नरेंद्रु मूदी, अमित शाह, राजनात सिंग, नितिन गटकरी के नाम भी शामिल है बीचेपी की पहली लिस्ट में जिन सीटों का एलान किया जा सकता है उसमें वारण असी, गांधी नगर, अमेठी, नाकपुर, लखनव भी शामिल हो सकते हैं लोगसबा चुनाव दोहजार चौबिस से ठीक पहले आई इस खबर ने सभी गोचोका दिया है अब सवाल उट रहा है कि आखिर गौतम गंबीर की जगे कौन ले सकता है बीचेपी के केंद्रिय चुनाव समीती की बैठक गुरुवार को दिल्ली पार्टी मुख्याले में हुई और पार्टी जल्द ही अपने उमीदवारों की सूची की घोशना भी कर सकती है अब ये समझते हैं कि आखिर कैसा रहा है गौतम गंबीर का राजनीतिक करियर राजनीतिक की पिच पर बैटिंग करने की शुरुआत गौतम गंबीर ने साल 2019 से की थी वे मार्च 2019 में बीजेपी में शामिल हुए और इसके बाद जब लोकसवा चुनाव 2019 के लिए पिजेपी की तरफ से उमीदवारों के नामों का एलान किया गया तो उसमें पूर्वी दिल्ली सीट से गंबीर को उमीदवार बनाया गया था वे पार्टी की उमीदों पर खरे उत्रे और उन्होंने यहां से भी जीत हासिल की उनके सामने आम आदमी पार्टी की अतीशी और कॉंग्रिस के अर्विंदर सिंग लवली मैदान में थे वे अक्सर ही सदन में होने वाली चर्चाओं में भी नजर आते थे हाला कि कई बार वे अपनी क्रिकेट कमिटमेंट को लेकर भी विवादों में रहे हैं तो गौतम गंबीर केस चुनावी रिटायर्मेंट को लेकर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं